आज मैं आप सभी लोगों के लिए व्रत में खाने वाली खीर बनाने जा रही हूँ, जिसे आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो दूध को मैंने रख दिया था उबलने के लिए और दूध खौलने के बाद मैंने डाला है दो मुट्ठी छोटा वाला साबूदाना। और अब मैंने लिए हैं छुहारे, इनको मैंने कुछ देर पहले भिगोकर कट कर लिया है। अब दूध में उबाल फिर से आने लगा है, तो अब मैं इसमें डालूंगी कटे हुए छुहारे। फ्लेम को मैंने मीडियम किया है। अब दूध और छुहारे को मिक्स करने के बाद मैं इसे लगभग पाँच से आठ मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर ढककर रख दूंगी और बीच-बीच में इसे चलाती रहूंगी ताकि खीर बर्तन में चिपके नहीं। अब खीर पक जाने के बाद मैंने डाली है छोटी इलायची कुटी हुई और टेस्ट के हिसाब से चीनी और इसे मिक्स करूंगी। इसे मिक्स करते समय फ्लेम को स्लो कर दिया है ताकि खीर इसमें जले नहीं। और अब मैंने डाले हैं कटे हुए बादाम और पिस्ता। आप जब भी खीर बनाएं तो इसे बीच-बीच में चलाते रहें ताकि आपकी खीर बर्तन में चिपके नहीं। और किसी वजन तल के बर्तन में खीर बनाएं तो आपकी खीर और भी अच्छी बनेगी। तो Sabudane ki Kheer बनकर तैयार है और मैंने इसे निकाला है कटोरी में। गार्निशिंग के लिए डाले हैं कटे हुए बादाम और पिस्ते। तो आप सभी लोगों के लिए साबूदाने की और छुहारे की खीर बनकर तैयार है। अगर आप सभी लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।